अलो दोस्तों, न्यूटेग फ़री चैनल में आपका स्वागत है आज हम कंपेर करने वाले हैं तो बजट फोन के बारे में इसमें पहला फोन है रेड्मी नोट 10 और वहीं पर दूसरा फोन है अमारे कंपेरिजन में Poco X3 तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसमें सबसे पहला फीचर हम कंपेर करेंगे बैक साइड का कैमरा डेड्मी नोट 10 में आप देख सकते हैं कि चार कैमरे लगे होगा है बैक साइड पर तो सबसे पहला कैमरा इसमें 48 मेडा पिक्सल का क्वाड कैमरा 2nd मिल जाते इसमें 8 MP का Ultra Wide Camera 3rd Camera मिल जाते अपको 2 MP Microw Sensor Camera 4th Camera मिल जाएगा आपको 2 MP Depth Camera वही पर Poco X3 मिल जाएगा आपको 64 MP Ultra Wide Camera 13 MP Ultra Wide Camera और शाथ वे मिल जाएगा आपको तीसरा पर कैमरा है, 2 Megapixel Microsensor कैमरा और चौता मिल जाएगा आपको 2 Megapixel Depth Camera तो इस दो देख सकते हैं, चलिए अगले फीचर पर हम पर कामरा बर्ट पाके साथ दो पाधxis कैमरा है अगला फीचर है मारा Color Variant, Color Variant कौन-कौन से अब लेबल है मार्केट में, तो Redmi Note 10 में आपको थी वेरियंट्स मिल जाएंगे, Aqua Green, Shadow Black और Frost White, वहीं पर आपको Poco Extreme मिल जाएगा, Shadow Gray, Cobalt Blue, तो इसमें दो भी वेरियंट्स हैं, बाकि Redmi Note 10 में तीन वेरियंट्स हैं, तो आप देख सक अगला फीचर कंपेर करते हैं, अगला फीचर हमारा मेन प्रोसेसर का, इसी भी फोन को smoothly चलाने के लिए प्रोसेसर बहुत जरूरी है, तो इसमें Redmi Note 10 में आपको मिल जाता है, Qualcomm का Snapdragon 678 का प्रोसेसर, with Adreno 612 GPU, Poco X3 में मिल जाएगा, Qualcomm Snapdragon 732G का प्रोसेसर, with Adreno 618 GPU, और साथ में इसमें एक एक्स्ट्रा टेकनोलोजी दिए है, लिक्विड कूलिंग टेकनोलोजी का यूज़ किया हुआ है, जो फोन को कूल रखेगा, आप गेम खेलते हैं, या भी कोई हैवी काम करते हैं, तो देख सकते हैं, इसमें कंपेरिजन, अगला फीचर कंपेर करते अगला फीजर कंपेर करते हैं, तो दिस्प्ले की बात करें, तो इसमें डिमी नोट टन में मिल जाएगा, आपको 6.3 cm का डिस्प्ले, और इसके अधर फीचर की बात करें, तो रेजूलीशन मिल जाएगा, को 2400 का 1080 of HD plus डिस्प्ले, और साथ में अगला फीचर जैसे कंपेर करते हैं तो फे, इसमें अगल ग्लास मिल जाएगा Corning Gorilla Glass 3 और Poco X3 में मिल जाएगा आपको 16.94 cm का डिस्प्लेय है और इसमें resolution मिल जाएगा 2400 x 1080 FHD Plus डिस्प्लेय है और second feature इसमें मिल जाएगा आपको 120 Hz refresh rate 3rd IPS LCD का यूज़ किया हुआ इसमें डिस्प्लेय में और 3rd और 4th की बात करें तो 240 Hz touch sampling rate है तो आप गेम जो है smoothly खेल सकते हैं और बढ़िया response मिलेगा आपको पांच मिल जाएगा इसमें cover glass Corning Gorilla Glass 5 का protection तो अगला feature compare करते हैं अगला feature है हमारा size and weight थोड़ा सा comfortable feel करने के लिए अगर mobile हाथ में ले या फिर जेब में राखिया तो weight और size matter करता है तो इसको compare करते है सबसे पहले इसमें width मिल जाएगा आपको Redmi Note 10 में 7.45 cm और height मिल जाएगा 16.046 cm और thickness मिल जाएगा आपको 0.83 cm वहीं weight मिल जाएगा आपको 178.8 gram का और Poco X3 में मिल जाएगा आपको width 7.68 cm का height 16.33 cm और thickness मिल जाएगा आपको 1.008 cm और weight मिल जाएगा 225 gram का weight में थोड़ा से ज्यादा variation है बाकी चीजों में थोड़ा से थलका से variation है तो आप देखी सकते है comparison अगला feature हम compare करते है अगला feature हमारा battery battery backup बहुत ज्यादा जरूरी होता है काफी देड़ तक अगर काम करते हैं तो battery सबसे ज्यादा जरूरी होती और हर चार्जिंग अवलेबिल नहीं होता है तो battery compare करते है आपको Redmi Note 10 में battery backup का support मिल जाता है 5000 mAh का और charging support मिल जाता है USB Type-C का और reversible connector port मिल जाता है 33W charging support मिल जाता है in box और वहीं पर Poco X3 में मिल जाएगा आपको battery 6000 mAh का battery मिल जाएगा charging port मिल जाएगा USB Type-C का reversible connector port मिल जाएगा इसमें 33W fast charging support मिल जाएगा इसमें तो आप देखिए सकते comparison अगला feature compare करते है तो अगला feature है compare करने वाले price price आपको Redmi Note 10 का मिल जाएगा price 11999 का Poco X3 का price मिल जाएगा 14999 का Poco X3 में थोड़ा सा variant के हिसाब से price plus minus हो सकता है क्योंकि RAM और storage के हिसाब से price वेरी कर सकता है तो आपको कौन सा phone पसंद आया अब नीचे comment में जरूर बता है और यह भी बतता है कि कौन सा future में phone का comparison चाहते हैं और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शिरू और सब्सक्राइब करने ना बूलें और साथ में प्रोटिपिक्सिंग का बेल जरूर दबाएं किसी भी technology related वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए थैंक्यू